Hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo T3 Lite में आप प्राइवेट सेव को कैसे यूज़ करेंगे, फ़ोटोज़ और वीडियोस को अगर आपको हाइड करना है तो कैसे आप हाइड करेंगे उसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। So first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. देखिए, अगर हम यहाँ पे सेटिंग्स ओपन करेंगे और हम सिक्योरिटी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हम जो है डाटा को हाइड नहीं कर सकते, तो हमें दूसरा तरीका यहाँ पे यूज़ करना पड़ता है। लाइक आपको जाना होगा फाइल मैनेजर पे, ठीक है। जो हमें यहाँ पे फाइल मैनेजर मिलता है वो गूगल की तरफ से मिलता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे फाइल्स सर्च कर लेंगे, देन यहाँ पे हमारी फाइल्स ओपन हो जाती है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक फोल्डर मिलेगा कलेक्शंस में जिसका नाम रहेगा सेफ फोल्डर, हमें इस पर क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड डाल देना है, ओके ओके। देन पासवर्ड डालने के बाद में यहाँ पे क्या करना है आपको, जो भी डाटा आपको डालना है, जो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे इमेजेस पे आते हैं, ठीक है। अब हम ये इमेजेस को क्या करेंगे, हम थ्री डॉट पे क्लिक करें, इसको मूव टू पे जाते हैं और यहाँ पे इंटरनल स्टोरेज के जाते हैं। देन यहाँ पे आपको ऐड न्यू फोल्डर या फिर आप इसको कर दीजिएगा सेव फोल्डर में डाल दीजिएगा, ठीक है। तो जैसे ही आप इसको सेव फोल्डर में लाएंगे तो जब आप इसको एक्सेस करना चाहेंगे तो आपको यहाँ पे लॉक डालना पड़ेगा, ठीक है। तो जो भी डाटा अगर आपको हाइड करना है तो आप लोग सेव फोल्डर में डाल लीजिए फाइल्स के, आपका डाटा हाइड हो जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.